हेलो गाइस, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मशहूर रेसिपी, Mysore bonda recipe, जो कि बहुत ही टेस्टी और सबको पसंद आने वाली रेसिपी है और बनने में भी बहुत कम समय लेती है। ये रेसिपी बहुत ही कम सामान से बनने वाली है, इसलिए आप इस रेसिपी को एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें। और आप इस रेसिपी को सीखने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, स्किप ना करें। तो चलिए अब हम रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसमें यूज़ होने वाली सामग्री, एक कटोरी मैदा जो कि हमने छान के लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह आटा भी ले सकते हैं। और हमने आधा कटोरी दही लिया है। दही हमारा खट्टा है, खट्टे दही का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हमने ये एक कटोरी में रिफाइंड ऑयल लिया है, इसमें से केवल हम दो ही चम्मच तेल का यूज़ करेंगे। हमने चार पांच करी पत्ते को काट कर लिया है। हमने तीन हरी मिर्च को काट कर लिया है। हमने अदरक को बारीक चॉप करके लिया है और स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच नारियल का बुरादा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। दो चुटकी बेकिंग सोडा और आधा चम्मच जीरा। तो चलिए बोंडा का मिक्सचर बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने आधा कटोरी दही जो लिया था वो डाल लेते हैं। तो चलिए अब हम इसमें एक एक करके सारी सामग्री डाल लेते हैं। ये हमने जो अदरक चॉप करके लिया था वो डाल लेते हैं। ये हरी मिर्च, चॉप किए हुए करी पत्ते, जीरे को भी मिक्स कर देते हैं। और हमने जो एक चम्मच नारियल का बुरादा लिया था उसे भी डाल देते हैं और बेकिंग सोडे को भी डाल देते हैं। जो स्वाद अनुसार नमक ली थी वो भी डाल देते हैं और इन सब चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। हमारी सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके मैदा मिक्स करेंगे ताकि इसमें लम्स ना आए। ये हमने थोड़ा मैदा डाल लिया है और इसे मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि गुठलियाँ ना बने।
आप इसमें आवश्यकता अनुसार पानी मिक्स कर सकते हैं। हमने थोड़ा सा पानी लिया है। बैटर थिक ही रखें, ज़्यादा रनिंग ना रखें। इसी तरह से हम थोड़ा थोड़ा मैदा डालकर मिक्स कर लेंगे। चलिए तो हम पूरा मैदा मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमारा बैटर बनकर तैयार हो गया है। इतना ही थिक बैटर बनाएं। हमारा बैटर तैयार हो गया तो अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। 10 मिनट हो गए हैं तो हम बैटर को देख लेते हैं। तो देखिए हमारा बैटर बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम बोंडा बनाने स्टार्ट करते हैं। हमने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दी है। हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। अब हम इसमें ऑयल डाल देते हैं। हमारा ऑयल गर्म हो गया है। तो चलिए अब हम बोंडा बना लेते हैं। बोंडा हम पकौड़ी जैसे बनाते हैं वैसे ही बना लेंगे। इन्हें धीमी आंच पर ही फ्राई करें, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। अलट पलट कर दोनों साइड से इन्हें सेक लें। तो देखिए हमारे बोंडे अच्छे से सिक गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से हम सारे बोंडों को तैयार कर लेंगे। हमारे सारे बोंडे बनकर फ्राई हो गए हैं। तो देखिए हमारे बोंडे बनकर रेडी हैं। हमने इन्हें टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत।